आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
क्वेश्चन दिया है कि जड़त्व आघूर्ण की लंबवत एवं समानांतर अक्षों की प्रमेय को लिखिए। तो इसके लिए हम पहले समझते हैं कि लंबवत अक्ष प्रमेय जड़त्व आघूर्ण से संबंधित क्या होता है। देखिए, लंबवत अक्ष प्रमेय अगर हमें समझना है तो उसके लिए हम कुछ अजम्पशंस करते हैं। एक पिंड ले लिया या एक वस्तु ले ली, ठीक है, उसको हम बोलेंगे पटल के रूप में, और ये पटल किस पर मौजूद होगा? कोई भी पटल जैसा होता है वो किसी तल पर मौजूद होता है, और इसे हम मानते हैं एक्स वाई तल पर मान ये मौजूद है। तो हम उसे क्या बनाएंगे? देखिए, ये हमने बना दिया कि ये हमारे लिए वाई अक्ष है और यहाँ पर ये एक्स अक्ष है, ठीक है। यहाँ पर ओ बिंदु हमने ले लिया जो मूल बिंदु को प्रदर्शित करता है। इस तरह से हमने ये कहा कि ये जो पटल है वो एक्स वाई तल पर मौजूद होता है। देखिए, अगर हम इस पिंड को बिंदु ओ के सापेक्ष घुमाना चाहें, मतलब उसके लिए हमें एक अक्ष चाहिए होगा। एक अक्ष अगर हमने लिया कुछ इस तरह से, ये अक्ष जो उस तरफ से होता है, मतलब हम ये कह सकते हैं कि वो बिंदु ओ से होकर से होकर के गुजरेगा। और अगर हमें उस पटल को किसी एक अक्ष के इसी अक्ष के परितः घुमाना है तो हम ये मानेंगे कि जो अक्ष है जेड अक्ष के रूप में अगर प्रदर्शित किया गया है तो ये इस पटल के लंबवत होगा, ठीक। हमने कुछ इस तरह ले लिया और इसके परितः अगर ये घूर्णन करती है तो उसका जड़त्व आघूर्ण जो होगा वो किसके बराबर होगा। तो लंबवत अक्ष प्रमेय के अनुसार कोई समतल पटल अगर हमारे पास है वो किस तल पर मौजूद है, एक्स और वाई तल पर मौजूद है, तो दो अभिलंबवत अक्ष हम उन्हें कहेंगे, क्योंकि देखिए वो उनके बीच जो कोण होगा वो भी 90 डिग्री का ही होगा। अभिलंबवत अक्षों के सापेक्ष जो जड़त्व आघूर्ण का योग होता है, मतलब इस तरह से अगर हम कहें कि इस एक्स अक्ष के सापेक्ष जो जड़त्व आघूर्ण का मान होगा, ठीक, इस पूरे पिंड के लिए, और इसी तरह इसी पिंड के लिए वाई अक्ष के सापेक्ष जो जड़त्व आघूर्ण का मान होगा वो यहाँ पर बराबर किसके होता, जेड अक्ष के सापेक्ष जड़त्व आघूर्ण के बराबर। कब, कब की स्थिति, जब ये जो अक्ष है ये इस पटल के लंबवत हो, साथ ही साथ दोनों अक्ष जो वहां पर मौजूद होते हैं उस पटल पर मौजूद होते हैं जो अक्ष उनके कटान बिंदु से होकर गुजरता है। तो हम इस नियम को कहते हैं लंबवत अक्ष प्रमेय का नियम किसी भी पिंड के लिए, ठीक है। और यही लंबवत अक्ष प्रमेय यहाँ पर है। अब अगर हम इसे परिभाषा से लिखना चाहें, देखिए अगर हम इसे लिखें तो किसी पटल या पिंड के तल में स्थित दो अक्षों के जो दो अक्ष वहां पर मौजूद होंगे वो लंबवत होंगे कि सापेक्ष जड़त्व आघूर्ण का जो योग होता है, मतलब हमने कहा कि हमारे पास एक पटल था, पटल किस अक्ष पर मौजूद था, दो अक्षों पर मौजूद था, से बने हुए तल पर मौजूद था, तो मतलब वो तल थे एक्स और वाई, उन दोनों के प्रति उस पिंड का जो जड़त्व आघूर्ण का योग है, मतलब आई एक्स अगर हमने कहा और आई वाई हमने कहा, तो लंबवत अक्ष प्रमेय से जो इसका योगफल होता है वो उन दोनों अक्षों से होकर जाने वाले, ये दोनों अक्ष जो होते हैं उससे होकर जाने वाले किसी बिंदु और पटल के लंबवत, इस बिंदु के लंबवत अगर हम देखें या इस पटल के लंबवत हम देखें जो अक्ष यहाँ से गुजरती है उस अक्ष के सापेक्ष जड़त्व आघूर्ण के मान के बराबर मान होता है। तो यही होता है लंबवत अक्ष प्रमेय। दूसरा अगर हम देखें, बोला है समांतर अक्ष प्रमेय के लिए। देखिए समांतर अक्ष प्रमेय भी अगर हमें देखना है तो उसके लिए भी हम क्या करते हैं, एक हमने एजम्पशन किया कि एक पिंड हमने लिया, मान लीजिए वो भी किसी तल पर ही मौजूद है, ठीक है। तो जिस तल पर मौजूद है हम उसे किस तरह से दिखाएं कि अगर मान लीजिए एक्स वाई तल पर मौजूद होता है तो यहाँ पर ये जो तल हुआ वो वाई तल, वाई अक्ष हुआ और यहाँ पर ये जो अक्ष होता है वो एक्स अक्ष होता है। तो एक्स और वाई से बना हुआ जो तल होता है वहाँ पर, उसे हम बोलते हैं एक पटल या तल, ठीक है। ये तो हमें इतना पता चल गया। अब इस तरह से मान लीजिए इस पिंड के लिए अगर हम उसके द्रव्यमान केंद्र की बात करें, पिंड को हम ये जानते हैं कि असंख्य कणों से मिलकर बना होगा, कोई एक बिंदु जरूर होगा जिसपे हम सारे द्रव्यमान को केंद्रित मानेंगे। मान लीजिए वो बिंदु हमने पी माना है, ठीक। अब पी से होकर जाने वाला एक अक्ष होगा जिसके परितः अगर वो पिंड घूमता है तो वो अक्ष हमने ले रखा है, यहाँ पर अगर मान देखें तो वाई वाई डैश ग्रुप में हम ले लेते हैं। अब इस तरह से अगर ये अक्ष हमने ले रखा और इस अक्ष के समानांतर ही अगर हम कहें कि किसी पिंड से होकर जाते हुए किसी अन्य अक्ष जो इसके समानांतर होता है, तो वो अक्ष अगर हमने नाम दिया यहाँ पर तो इसे बोल सकते हैं बी बी डैश ग्रुप में, ठीक है। केवल हमने मान लिया कोई एक, एक अक्ष मौजूद है और अगर हम उसे द्रव्यमान केंद्र से गुजरने वाले अक्ष के साथ दूरी पर देखें तो उसे किसे व्यक्त किया जाएगा। चलिए हमने अगर उसे व्यक्त किया तो x के रूप में हम व्यक्त करते हैं उस दूरी को। अगर समानांतर अक्ष प्रमेय के हिसाब से हम मानों को लिखें तो समानांतर अक्ष प्रमेय होता क्या है कि किसी पिंड के लिए किसी अक्ष के परितः अगर हमने वो अक्ष क्या लिया हुआ है जो अक्ष द्रव्यमान केंद्र से गुजरने वाले अक्ष के समानांतर है, ध्यान दीजिएगा, तो इस अक्ष के परितः जो जड़त्व आघूर्ण होता है अगर हमने आई बी बी डैश ग्रुप में लिया तो इस अक्ष के प्रति जो जड़त्व आघूर्ण का मान होता है वो द्रव्यमान केंद्र से गुजरने वाले अक्ष के प्रति जड़त्व आघूर्ण मतलब आई वाई वाई डैश ग्रुप में धन, यहाँ पर हम देखें तो पिंड के लिए उसका कुल द्रव्यमान, द्रव्यमान को अगर हम कैपिटल एम से प्रस्तुत कर देते हैं तो उसके द्रव्यमान और यहाँ पर एम हमने लिया और उन दोनों अक्षों के बीच का जो दूरी होती है या उनके बीच की जो लंबवत दूरी होती है उसका जो वर्ग होता है ये यहाँ पर मान को बराबर करता है। मतलब इस तरह से अगर हमने ये समझा कि समानांतर अक्ष प्रमेय है क्या, तो समानांतर अक्ष प्रमेय एक किसी अक्ष के प्रति अगर हमें जड़त्व आघूर्ण निकालना है जो द्रव्यमान केंद्र के अक्ष से समानांतर हो, ठीक है, तो उसका मान क्या होता, उसका मान होता है द्रव्यमान केंद्र से गुजरने वाले अक्ष के प्रति जड़त्व आघूर्ण का मान धन उस पिंड के लिए उसका कुल द्रव्यमान और दोनों अक्षों के बीच की दूरी के वर्ग के गुणनफल के बराबर होता है, और ये होता है समानांतर अक्ष प्रमेय। ठीक है, प्रश्न में हमसे यही पूछा गया था। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।